सभी सिच्छक साथियों को मेरा नमस्कार साथियो यूडाइस प्लस पर टीचर मॉडियूल में सभी टीचर्स को अपना आधार वेरिफाई करना है और टीचर मॉडियूल को मा कंप्लीट करना है ये करने की अंतिमतिती 31 मार्च है इसके बाद टीचर मॉडियूल को लॉग कर दिया जाएगा अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें वीडियो पसंद आए तो लाइक कर लें और अन्य साथियों की महत के लिए से सेयर भी कर दें देखे सबसे पहले आप यूडाइस प्लस की ऑफिसियल वेबसाइट पर आएंगे यहां पर आपको नीचे की तरफ टीचर मॉडिल का ओप्शन मिलेगा उस पर आप क्लिक कर देंगे यहां से आपको अपना यूजर नेम में यूडाइस टाइप करना है पा कि तरीके से आपको अप्शन केगा किलिक here to mark complete देखे आपको हमारे चैनल पर यह वीडियो मिल जाएगा इस वीडियो में आपको बताइगा के टीचर मॉडिल को mark complete किस तरीके से करना है उस सांट के में रिच देeten में देदुआप को आइप इसको कुझ रिए थाप है अब तो देखें यहां से teacher की detail open हो जाएंगी, देखें यह पहले number के teacher है, यहां पर आपको देखें option मिलेगा आधार verify के लिए, तो यहां पर verify आधार from UIDI option पर आप click करेंगे, तो यहां से इनका आधार verify हो जाएगा, अपडेट में देखिए, यहां पर आपको general profile, appointment and training, यहां से आप general profile और in details को update कर सकते हैं, verify आधार option पर click करेंगे, तो teacher का आधार यहां से direct verify हो जाएगा, देखें यहां दूसरे teacher का भी आधार हमने verify कर दिया, तो आप इसी तरीके से सभी teachers का आधार verify कर देखेंगे, अब यहां से delete option से teacher को delete कर सकते हैं, view से teacher की details देख सकते हैं, अब देखेंगे, अगर teacher के नाम में mismatch होगा, तो उनका आधार verify नहीं होगा, देखेंगे, इनके name mismatch है, तो यहां से इनका आधार verify नहीं हुआ है, अब देखेंगे, UDAIS Plus पर student module हमें किस तरीके से बरना है, यह वीड वीडियो पसंद आये तो like कर लें, और अन्य साथियों के महत के लिए से share करना न भूले, आपका बहुत बहुत धन्यबाद हमारे साथ जुड़े रहने के लिए